कॉंग्रेस ने की पांच उमिद्वारों की खोशना पतना साहिब से शत्रुगन सनहा को टेकेट दो गंडे पहले हुए थे कॉंग्रेस में शामिल राहूल गांधी ने दिलाई थी सदस्ता अब मिला पार्टी से टेकेट हिमाशल प्रदेश के हमिरपूर से रामदाल ठाकुर को पंजाब के खंडूर साहिब से रस्मिर सिंग गिल डिंपा पंजाब के फदैपूर साहिब से डॉक्टर अमर सिंग पंजाब के फरीद कोड से महमद सादिक को टेकेट दिया गया है तस्वीर टैक्स के जरिये हम आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की पांच उमिद्वारों की खोष्णा कॉंग्रेस ने की है और किनहें कहां से लोकसुबा का टिकेट दिया गया है उसके नाम और जग है हम आपको टीवी स्क्रीन के माध्यम से बता रहे हैं पटना साहिब से चत्रुग्न सनहा को टिकेट दिया गया है दो घंटे पहले ही वो कॉंग्रेस में शामल हुए थे राहूल गांधी ने उन्हें से दिस्ट आदलवाई है अब उन्हें पार्टी से टिकेट मिला है हमाच्व प्रदेश के हमेरपुर से रामला ठाकुर को टि अब चत्रुग्न सनहा दो घंटे पहले ही कॉंग्रेस में शामल हुए आपको बता दे कि इससे पहले श्रुग्न सनहा बीजेपी में थे आज बीजेपी का जोकिस तापना दिवस है राज़ी के दिन कॉंग्रेस में उन्होंने सदस्थिता ग्रहन किया है और पतना साहिब स देखने से वो लोकसभा का चनाव लडेंगे राविशन कर प्रसाथ के सामने पंजाब के फतायपोर और साहिब से डॉक्टर रमर्ण सिंभ को टिकेट दिया गया है मुहम्मद सा अब को टिकिट दिया गया है कि कहीं न कहीं यी जो टकर होगी पटना साहिब कि दो बड़े देख़ एक दूसरे के सामने हैं कि कुछ समय बाद चुनाव होने हैं लोग सो बाके और तमाम तरही तैयारिया नामांकन भरने के सलसले शिरू हो चुके हैं हर जग ऐसे नामांकन प्रक्रिया चल रही है इस कबर के दिए अधिक जानकारे के लिए मैंट साथ फोनन पर जूर चुके हैं प्रित प्रित बताएं कि शत्रग्रण सिन्हा आज कॉंग्रस में शामिल हो गए हैं और दूसरी और भाजपा का अज इस्थापना दिवस भी है जी बिलकुल भाजपा के इस्थापना दिवस के दिन रौनग शचितन सिन्हा ने कॉंग्रस पार्टी का अपचारिक तोर पर पर पार्टी में जाकर शामिल हो और आज के दिन ही उन्हें कॉंग्रस पार्टी ने पटना साहिब से चुनाओ लड़ने के लिए उमीदवार के तोर पर उतार दिया है तो उन्होंने आज नवराट्रे का पहला दिन चुना था पटना साहिब से चुनाओ लड़ने के ओफिशल एखलान का और साथ में कॉंग्रस में उपचारिक तोर पर शामिल होने के लिए पार्टी कॉंग्रस के मुख्याल में पहुँचकर उन्होंन पर शामिल कराया ऐसे में अब इस तरीके से पूरे कयास लगाए जा रहे थे कि पटना साहिब से वो चुनाओ लड़ेंगे पार्टी ने ऑफिशली उन्हें डेक्लेयर कर दिया अपना कैंडिडिट दूसर किरफ बहाज़िपास से राज़े सबासांसद रवी शंकर प्रसा उनके सामने चुनाओ लड़ रहे हैं तो किस तरह की टकर हम यह मान सकते हैं क्योंकि दोनों ही अपने अपनी जगाए पर बहुत बड़े दिगज़ हैं और किस तरह की टकर हमें पटना साहिब देखने को मज़ सकती हैं पिछले काफी लंबर समय से पटना साहिब से चुनाओ लड़ते रहे हैं शतुदन सिना ऐसे में जिस तरह के सब्सक्राइब लगाए जाने थे कि बाज़वा उनकी टिकट कार्ट सकी है इन कयासों के आधार पर इस तरह के से उनकी पार्टी से काफी अन्बन चल रही थी त तो टिकट अनौन्स होने के पहले ही उन्होंने कॉंग्रेस में शामिल होने का शतुदन सिना ने आरान कर दिया था और इसी शर्ट पे कॉंग्रेस में शामिल हुए शतुदन सिना कि उन्हें पार्टी साहिप से टिकट दी जाई ही इतना ही नहीं उनके जो पत्नी है उनको लगनावु से कॉंग्रिस पार्टी में श्रामिल खिराके चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है गौनर्ट अने कि परीद बात की जाया तो भीजेपी चोड़ने का रिजन श्रत्रक्राशना का केवल पार्टी टिकेट नहीं देना था या फिर और कुछ भी रिजन थे इसके काफी नाराज़ की पार्टी से कासबसे क में लंभी चेहां उन करदान मंश्राम ये नहीं क्या गिया गया aan यह भी कैस लगाया जार थे कि उनको मंध्री नहीं बनाया ग्या एस वह नाराज़ के लेकिन हमक्राइस को टीर करती जुड़े नहीं नहीं जुड़े होने के कारण भाज़पा के काफी नेता उनको भाज़पा में सम्मान नहीं देते हैं और यह काफी मन मुटाओ चल रहा था काफी लंबे समय से नाराज बताये जारे थे बागी नेजा के तोर पे अपने आपको शुदितन पीना पहले ही डिक्रियर कर चुके थे ऐसे में पार्टी चोड़कर कॉंगर्स में शामिल होना यह महज एक अपचारिक ताकी रहा थी प्रीत इमाम जाजन कर देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ताजा अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं संग परिवार्ट से वो जुड़े हुए नहीं दिए जाता था यह बात भी एक बहुत चोकाने वाली है कि अगर आप संग परिवार्ट से जुड़े हुए हैं तो ही आपको सम्मान दिया जाएगा अगर आप नहीं जुड़े हुए हैं तो इलाज और किस तरीके की आपके साथ बात होती है वह अप